नमस्कार, Capital TV Bihar देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। बिहार की सियासत में इन दिनों काफी हलचल है। आए दिन कोई ना कोई ऐसी खबर निकलकर सामने आ रही है जिसको सुनकर आम लोग भी काफी हैरान रह जा रहे हैं। ऐसे में एक बड़ी खबर जदयू खेमों से निकलकर सामने आई है। जी हां, आपको बता दें कि अब नीतीश कुमार ने lalan singh और उनके साथियों को अपनी पार्टी से आउट कर दिया है। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या हुआ है, तो आइए आपको विस्तार में बता देते हैं। दरअसल जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीतीश कुमार ने आज अपनी नई कमेटी का गठन किया। उन्होंने वशिष्ठ नारायण सिंह को राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बना दिया है। लिस्ट में चौंकाने वाली सबसे बड़ी बात यह है कि पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष यानी कि ललन सिंह के बेहद खास नेताओं की छुट्टी कर दी गई है। पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव हर्षवर्धन को इस बार महासचिव नहीं बनाया गया। नीतीश कुमार ने उन्हें कोई भी जिम्मेदारी नहीं दी। बता दें कि हर्षवर्धन सिंह पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष के बेहद ही करीबी थे। इसके अलावा कई अन्य नेताओं का भी पत्ता इस बार नीतीश ने काट दिया है। नीतीश कुमार ने इस बार ग्यारह महासचिव बनाए हैं। तो आइए एक बार आपको उनके नाम बता देते हैं। रामनाथ ठाकुर, मंगनी लाल मंडल, संजय झा, मोहम्मद अली, अशरफ फातमी, अफाक अहमद, श्री भगवान सिंह कुशवाहा, रामसेवक सिंह, कहकशां परवीन, कपिल हरिश्चंद्र पाटिल, राज सिंह मान, इंजीनियर सुनील कुमार को महासचिव की लिस्ट में शामिल किया गया है। वहीं विद्यासागर निषाद, राजीव रंजन प्रसाद, अनूप पटेल, दयानंद राय, संजय कुमार और मोहम्मद निसार और केसी त्यागी को राजनीतिक सलाहकार सह राष्ट्रीय मुख्य प्रवक्ता बनाया गया है। वहीं सांसद आलोक कुमार सुमन को कोषाध्यक्ष बनाया गया है। सबसे खास बात यह है कि ललन सिंह के कई करीबियों की छुट्टी कर दी गई है। नीतीश कुमार की टीम से गिरधारी यादव, संतोष कुमार कुशवाहा, चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी, गुलाम रसूल बलियावी, दसई चौधरी, आरपी मंडल, विजय कुमार मांझी, राजकुमार शर्मा, कमर आलम, धनंजय सिंह और हर्षवर्धन को आउट कर दिया गया है। अब बता दें कि वहीं रविंद्र प्रसाद सिंह, संजय वर्मा को इस बार सचिव की जिम्मेदारी नहीं दी गई है। इनकी जगह विद्यासागर निषाद और मोहम्मद निसार को जगह दी गई है। ललन सिंह ने रामनाथ ठाकुर, अली अशरफ फातमी, संजय झा, गिरधारी यादव, संतोष कुमार कुशवाहा, रामसेवक सिंह, चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी, दसई चौधरी, गुलाम रसूल बलियावी, आरपी मंडल, विजय कुमार मांझी, भगवान सिंह कुशवाहा, कहकशां परवीन, राजकुमार शर्मा, कमर आलम, हरीश चंद्र पाटिल, अशफाक अहमद, इंजीनियर सुनील राजीव रंजन प्रसाद, धनंजय सिंह, हर्षवर्धन और राज सिंह मान को इससे पहले महासचिव बनाया था। लेकिन अब इस लिस्ट में बड़ा बदलाव कर दिया गया है और नीतीश कुमार ने इस पर फैसला लिया है, क्योंकि फिलहाल राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद पर नीतीश कुमार मौजूद हैं और इस बार उन्होंने पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष के फैसले से हटकर अपना फैसला सुनाया है और ललन सिंह के करीबी नेताओं को आउट कर दिया है। ऐसे में आपको बता दें कि अब कई तरह के कयास लगाए जाने लगे हैं, क्योंकि कुछ ही दिन पहले देखा गया कि जो lalan singh थे उन्होंने राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद से इस्तीफा दिया था और उसके बाद से अब लगातार ऐसा लग ही रहा था कि आपस में नीतीश कुमार और ललन सिंह के बीच कहीं ना कहीं मनमुटाव है। और अब यह जो फरमान जारी किया गया है या जो लिस्ट जारी किया गया है नीतीश कुमार की तरफ से, जो जदयू ने जारी किया है, उसको देखने के बाद यह साफ नजर आता है कि कहीं ना कहीं lalan singh और नीतीश कुमार में वाकई में आपसी खटपट देखने को मिल रही है। और अब ऐसा कयास भी लगाया जाएगा, जाहिर सी बात है कि क्या वाकई में नीतीश कुमार पाला बदलने वाले हैं और क्या वाकई में lalan singh जो है वह राजद की तरफ से बैटिंग कर रहे थे। इन तमाम जो ये सारे सवाल है या फिलहाल लोगों के मन में है। आपको क्या लगता है कि इसके पीछे की बड़ी वजह क्या है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें और आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।